Hello everyone, welcome to Exam-Grit. तो यूजीसी नेट का रिज़ल्ट आपका डिक्लेयर हो चुका है। जिन भी कैंडिडेट्स का यूजीसी नेट क्वालिफाइड हो चुका है या जेआरएफ क्वालिफाइड हो गया है, उन सभी को कंग्रेचुलेशन। आज की वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं manf fellowship के बारे में। Maulana Azad National Fellowship minority students के लिए जो है पीएचडी और एमफिल कंडक्ट करने के लिए, ताकि कि आप परस्यू कर सको एमफिल या पीएचडी, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग बहुत सारी क्वेरीज आई हैं, मैंने एक डिटेल वीडियो डाली हुई है इसमें कि क्या क्या कैसा सीन है, कौन कौन एलिजिबल है, बट स्टिल बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं कैंडिडेट्स को। तो मैं यहाँ पे आपके रिप्लाई मैंने वैसे भी किए हैं, बट यहाँ पे मैं आपको डिटेल में बता देती हूँ कि क्या क्या आपके एग्जैक्ट क्वेरीज के आंसर हैं, ठीक है। ओके, तो सबसे पहला है लिटिल बर्ड की तरफ से comment, my score was 204 while cut off went 206, will I be eligible for MANF? Yes. तो ये आपका बहुत ही यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट आपका ये है कि जेआरएफ से जिनका थोड़ा सा जेआरएफ क्लियर होने से एक दो या दो तीन मार्क्स से रह जाता है कट ऑफ, तो उनके चांसेस यहाँ पे ज़्यादा होते हैं manf की लिस्ट में आने के, ठीक है। तो यहाँ पे आपके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, पर अगेन अगर आपने ऑलरेडी मतलब जो भी एमफिल या पीएचडी जो ऑलरेडी कर रहे हैं उनको पहले प्रेफरेंस दी जाती है किसमें, आपके manf की स्कीम में, उसके बाद नॉन एमफिल पीएचडी वालों को, ठीक है, जिन्होंने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है। बट आपके चांसेस स्टिल बहुत हाई हैं क्योंकि आपके दो मार्क्स से ही केवल क्या है आपका जेआरएफ रह गया है, तो आपके चांसेस ज़्यादा हैं यहाँ पे। दूसरा है आसिया अंसारी का, तो यहाँ पे है I just got my result today, I cleared NET only, currently doing my PhD from state university, can can I apply, if I apply I will get it और नॉट, कितने चांसेस हैं। तो यहाँ पे सेम उन्होंने भी बोला है कि उनका नेट क्लियर हो चुका है, क्वालिफाई हो चुका है और वो ऑलरेडी परस्यू कर रही हैं पीएचडी एक स्टेट यूनिवर्सिटी से। तो उन्होंने बोला है क्या मैं अप्लाई कर सकती हूँ। तो अप्लाई आपको अलग से नहीं करना है, आपका ऑलरेडी क्वालिफाइड हो चुका है, तो मेरिट लिस्ट जो है वो आपके इसी बेस पे बनती है। पहले आपको 2020 से पहले अप्लाई करना होता था, ठीक है, अलग से फॉर्म में, लेकिन अब क्या होता है आपको केवल नेट क्वालिफाइड करना है, यूजीसी अपने आप ही उसी के बेस पे एक लिस्ट तैयार करती है manf से रिलेटेड और उसी के बेस पे अवार्ड करती है manf। तो आपको अलग से अप्लाई नहीं करना है, आपको बस चेक करनी है, जब यूजीसी लिस्ट डिक्लेयर करेगी तो वहाँ जाके अपना नाम चेक करना है, आपका वहाँ पे आया है या नहीं नाम, ठीक है। ओके, फिर है आपका रज़ाक अब्दुल्ला, इनकी तरफ से आया है when will UGC issue the list of eligible candidates for MANF। तो इसका कोई मैं एग्जैक्ट नहीं आंसर बता सकती हूँ क्योंकि यूजीसी ने एग्ज़ाम अगस्त से कराना था, अभी लास्ट आपका अक्टूबर में कंप्लीट हुआ है, तो ये थोड़ा टाइम खिंच जाता है कई बार। बट ऐसा है कि आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर हो चुका है तो सून आपका जो है manf की लिस्ट भी आ जाएगी। उसके लिए आप रेगुलरली विजिट करें यूजीसी की ऑफिशियल वेबसाइट को, ठीक है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और अभी मैं आप लोगों से एक मेन मेन जो क्वेश्चंस हैं वो भी डिस्कस करूंगी जो आपके FAQs हैं, ठीक है। यूजीसी के ही वेबसाइट पे वो पीडीएफ है, सारे क्वेश्चंस के आंसर हैं उसमें।
ओके, उसके अलावा है प्रमिला मुकीम का कि ma'am when this form will come you will update it. तो मैंने बता दिया जैसे कि आपको अलग से अप्लाई नहीं करना है, ये जब भी लिस्ट आएगी, हाँ मैं रेगुलरली विजिट करती रहूँगी, जैसे लिस्ट निकालते हैं तो मैं अपडेट कर दूँगी आप लोगों को। आपको केवल वो लिस्ट यूजीसी, अगर आपने नेट क्वालिफाइड कर दिया, आपका काम यहाँ पे ख़त्म है। अब अब सारा काम यूजीसी करेगी, वो लिस्ट प्रिपेयर करेगी और उसके अंदर बस आपको जाके लिस्ट में अपना नाम चेक करना है कि आप इसके लिए एलिजिबल हो या नहीं हो, आपका नाम इसके अंदर आया है या नहीं आया है। ओके, उसके बाद है नौरीन फ़ातिमा, इनका है मैम मेरा एट मार्क्स से जेआरएफ मिस हुआ है, I got one ninety eight and मैं ये पूछ रही हूँ कि MANF की मेरिट लिस्ट आती है क्या या कुछ अलग से फॉर्म भरना पड़ेगा। तो अगेन जो है आपका अलग से फॉर्म नहीं भरा जाता है। ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद से ये थोड़ा सा चेंज हो गया है यूजीसी की तरफ से। मे बी क्या पता, मुझे नहीं पता कि इस टाइम क्या पता वो दोबारा से एप्लीकेशन फॉर्म निकलवा दें, बट जहाँ तक है नहीं होगा आपका, क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद से अब क्या करना है, आपको केवल नेट क्वालिफाई करना है। और आपको जब आप एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करते हो, एग्ज़ाम फॉर्म फिल करते हो, वहाँ पे आपको दोनों के लिए अप्लाई करना है, J R F as well as eligibility for assistant professor. ठीक है, एक उसके लिए मतलब एग्ज़ाम फॉर्म भरते टाइम आपको उसके लिए अप्लाई करना होता है और साथ ही साथ आपको नेट क्वालिफाइड करना होगा, जे आर एफ नहीं, नेट क्वालिफाइड करना होगा। उसके बाद क्या होता है, अपने आप ही यूजीसी जो है माइनॉरिटी स्टूडेंट्स जो हैं उनकी एक लिस्ट बनाती है जिन्होंने क्वालिफाई किया है। ठीक है, जिन्होंने भी जितनों ने भी क्वालिफाइड किया है नेट, उनके बेस पे फिर वहाँ पे आपके मेरिट लिस्ट के बेस पे अलॉट किए जाते हैं। तो अलग से फॉर्म अभी तक तो नहीं भरना पड़ेगा आपको। और अगर आगे थोड़ा सा चेंज होता है कि मे बी एप्लीकेशन फॉर्म भरना पड़े तो उसका अपडेट मैं आप लोगों को दे दूँगी। फिर आपका मैम रुखसार परवीन का है, मैम पीएचडी एनरोल होना ज़रूरी है MANF के लिए, अ, सिर्फ नेट क्वालिफाई से नहीं होगा। तो ऑफकोर्स होगा, ऐसी कोई बात नहीं है कि पीएचडी एनरोल होना ज़रूरी है, लेकिन बस बात यहाँ पे ये है कि जो ऑलरेडी पीएचडी या एमफिल कर रहे हैं, जिन्होंने ऑलरेडी एडमिशन ले लिया है, उनको पहले प्रेफरेंस मिलती है इस लिस्ट में। ठीक है, तो उनको पहले प्रेफरेंस दी जाएगी और बाकी नेट क्वालिफाई तो मेन है ही, तो अगर आपका नेट क्वालिफाइड है तो भी आपके चांसेस अभी भी पूरे हैं कि आपका लिस्ट में नाम आ जाए, लेकिन प्रेफरेंस उनको मिलेगी जिनका ऑलरेडी पीएचडी और एमफिल में एनरोलमेंट हो चुका है। फिर आ, वसानेम सत्यम, सॉरी अगर गलत नाम प्रोनाउंस किया हो मैंने, बट थोड़ा मेरे को, हाँ, तो यहाँ पे पढ़ते हैं उनका क्या है वसनेम का, I am twenty eighteen pass NET exam, now I am undergoing P H D, can I apply M N F. देखो तो आपने तो टू थाउजेंड एटीन में पास किया था, तो अभी तो आपका 2018 तो फोर इयर्स हो चुके हैं, तो आपको अगर आप ऑलरेडी पीएचडी कर रहे हो तो आपको इसके लिए दोबारा से अप्लाई करना होगा एग्ज़ाम के लिए, और एग्ज़ाम आपको दोबारा क्वालिफाई करना होगा क्योंकि तीन साल ओवर हो चुके हैं ना। क्योंकि जब आपको नेट क्वालिफाइड हो गया, यहाँ पे एक और वो होता है कंडीशन कि आपका टाइम पीरियड क्या है। तो जो एम फिल पी एच डी कर रहे हैं ऑलरेडी उनको तो तीन महीने का टाइम मिलता है, केवल थ्री मंथ्स का। उनको थ्री मंथ्स के अंदर अंदर अपना सारा जो भी प्रोसीजर है पूरा करना होगा। लेकिन जिनका केवल नेट क्वालिफाई हुआ है, जिन्होंने अभी तक पीएचडी या एमफिल ज्वाइन नहीं की है, तो उनको क्या होता है, उनको अगले तीन साल का टाइम मिलता है कि तीन साल के अंदर अंदर उनको पीएचडी या एमफिल में एडमिशन लेना होता है अगर उनको ये फेलोशिप चाहिए। बट यहाँ पे आपने 2018 में पास किया है तो अनफॉर्चुनेटली क्योंकि फोर इयर्स हो चुके हैं, टाइम निकल चुका है आपका थ्री इयर्स का, तो अभी आपको दोबारा से क्वालिफाई करना होगा अगर आपको ये स्कीम चाहिए, अदरवाइज़ आप एलिजिबल इसके लिए नहीं हो। फिर आपका गुलशन चौधरी, गुलशन चौधरी का है बहुत बार फॉर्म फिल करना चाहा बट मिला ही नहीं। तो आ, मैं बता दूं कि फॉर्म नहीं आता है, इसीलिए मैं बोल रही हूँ ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद से जो है फॉर्म नहीं आता इसका अलग से, आपको केवल नेट क्वालिफाई करना है और यूजीसी उसी के बेस पे क्वालिफाइड कैंडिडेट्स की बेस पे manf की लिस्ट प्रिपेयर करती है। तो आपको लिस्ट चेक करनी है, जब भी यूजीसी लिस्ट निकालेगी कि ये ये कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं manf के लिए, तो वहाँ पे जाके आपको अपना नाम चेक करना है, ठीक है। फॉर्म नहीं मिलेगा आपको, अब फॉर्म नहीं फिल होता है अलग से। फिर आपका स्नेहा संघई सिंघई, तो स्नेहा का है कि मैम मैं ई डब्ल्यू एस से हूँ लेकिन मैं माइनॉरिटी आती हूँ, फॉर्म में भरा भी है, इस बार मेरा नेट हो गया लेकिन जे आर एफ फोर मार्क्स से रह गया, क्या पॉसिबिलिटी? हाँ, तो आपका डेफिनेटली पॉसिबिलिटी है आपकी। आपने जब एग्ज़ाम का फॉर्म भरा तो माइनॉरिटी स्टेटस उसमें अपना अच्छे से डिक्लेयर कर दिया है, तो बस आपने क्वालिफाई भी कर दिया है और फोर मार्क्स से रहा है केवल, तो आपके चांसेस यहाँ पे ज़्यादा हैं। तो ठीक है, पाँच मार्क्स तक तो बहुत आपके काफ़ी चांसेस होते हैं, बट वही स्टिल कि आपसे ऊपर पीएचडी और एमफिल वालों को पहले प्रेफरेंस दी जाएगी जो ऑलरेडी कर रहे हैं, तो आपकी पॉसिबिलिटी अभी भी है, ठीक है। उसके बाद है Kishore music classes, ma'am PhD research scholar BU से हूँ, टॉपिक सब्जेक्ट म्यूज़िक है, मैम म्यूज़िक टॉपिक पर कहीं से कोई फेलोशिप मिलती है? और इसके बारे में म्यूज़िक फेलोशिप के ऊपर तो मुझे एग्जैक्ट ऐसा पता नहीं है, म्यूज़िक फेलोशिप के लिए अलग से नहीं पता मुझे, बट हाँ मतलब आपने किसी भी सब्जेक्ट से अगर नेट क्लियर किया हुआ है तो उसके अकॉर्डिंग आप manf के बेस पे देख सकते हो अगर आप माइनॉरिटी से आते हो तो। इससे रिलेटेड मुझे ऐसा ज़्यादा पता, पता नहीं है म्यूज़िक फील्ड से।
फिर आपका does percentile and percentage of UGC NET matters? Yes of course matter करते हैं, क्योंकि आपने क्वालिफाई तो किया है नेट, पर ये भी डिपेंड करता है ना कि आप जेआरएफ से कितने नंबर से रह गए। तो जो ज़्यादा, जो जितने कम नंबर से रहा है उसको पहले दिया जाएगा, है ना, ना कि जिनका ऑलरेडी क्वालिफाई। तो एक परसेंटेज होता है कि क्वालिफाई इतनों का हो गया है, लेकिन ज़रूरी नहीं है, क्या पता कई स्टूडेंट्स का केवल दो चार मार्क्स से रह जाता है, तो वहाँ पे उनको प्रेफरेंस दी जाती है। तो ऑफकोर्स आपका परसेंटेज ऐसे एग्जैक्ट मैटर नहीं करता, बट हाँ जिनका दो या चार मार्क्स से रह गया उनके ज़्यादा चांसेस होते हैं लिस्ट में नाम आने के। फिर है आपका इको स्टार का सेट क्वालिफाइड के लिए नहीं है क्या ये फेलोशिप? तो नहीं, वहाँ पे मेंशन नहीं है सेट का अलग से। मैं अभी पीडीएफ भी चेक कराऊंगी आपको। तो यूजीसी नेट लिखा हुआ है और साथ में सीएसआईआर नेट लिखा हुआ है, केवल ये वाले क्वालिफाई उनके लिए ये है, स्टेट एलिजिबिलिटी नहीं है ये नेशनल, क्योंकि ये फेलोशिप ही आपकी नेशनल है तो आपको नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट पास करना होगा। तो एसईटी आपका स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, तो आपको नेट क्वालिफाई करना होगा, ना कि सेट, ठीक है। फिर आपका कालू तमंग manf क्यों नहीं आ रहा, इस पर भी वीडियो बना दीजिए। इसका तो मैंने ऑलरेडी बना दिया है कि manf आपका जो पहले से रुका हुआ है स्टूडेंट्स का, वो थर्टी सितंबर तक नोटिस आ गया था डिक्लेयर करने का, बट देखते हैं। बाकी ये आपके काफ़ी पुराने हैं कमेंट्स, इसका ज़्यादा है नहीं, तो ठीक है। तो ये आपके कमेंट्स हैं, इम्पॉर्टेंट हैं काफ़ी। तो आपका मैं इससे रिलेटेड क्वेरीज, आपका ये पीडीएफ है जिसमें सारे क्वेश्चंस के आंसर हैं आपके कि क्या क्या है, क्यों, मतलब क्या manf है आपका, कौन अप्लाई कर सकता है, एग्जैक्टली कौन कम्युनिटी वाले अप्लाई कर सकते हैं, कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अलग से कोई फॉर्म नहीं आएगा, आपको यूजीसी नेट एग्ज़ाम देना है और वो क्लियर करना है, ठीक है। उसके बाद लिस्ट अपने आप आती है आपकी, और ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको पता ही है कहाँ भरने होते हैं एग्ज़ाम के। ओके, पीरियड क्या है ये आपका इम्पॉर्टेंट है, सिक्स वाला, सिक्स वाला पॉइंट आपका इम्पॉर्टेंट है कि इसमें बोला है कि क्या कितना वैलिडिटी पीरियड है जो मैंने बताया था। तो ऑलरेडी जो वही बताया मैंने, पहला कैंडिडेट्स वो जिन्होंने ऑलरेडी एम फिल पीएचडी कर रहे हैं, तो उनके लिए आपका थ्री मंथ्स का वैलिडिटी पीरियड है कि तीन महीने के अंदर अंदर उनको क्या करना है, इसके सारे प्रोसीजर कंप्लीट करने हैं, अपनी यूनिवर्सिटी में सब कुछ डॉक्यूमेंट अब वगैरह लगाना है और अप्लाई करना है इस फेलोशिप के लिए। ओके, तो ये अवार्ड लेटर जब भी उन्हें इशू हुआ है manf का, उसके तीन महीने के अंदर अंदर उन्हें सारी फॉर्मेलिटी पूरी करनी होगी। दूसरे आते हैं वो कैंडिडेट जिन्होंने अभी तक एम फिल और पीएचडी ज्वाइन नहीं की है, तो उनके लिए टाइम पीरियड है कि तीन साल के अंदर अंदर उनको एम फिल और पीएचडी ज्वाइन करनी है। उसके बाद वो क्या कर सकते हैं, इस फेलोशिप को अवेल कर सकते हैं, ठीक है। manf की क्वालिफाइड कैंडिडेट्स का जो है लिस्ट कहाँ पे आएगा या अवार्ड लेटर कहाँ पे अपलोड होगा, तो यूजीसी अपने ही अवार्ड लेटर मतलब अपनी ही पोर्टल पे, ऑफिशियल वेबसाइट पे, ये आपकी वेबसाइट है, यहाँ पे आपके अवार्ड लेटर का लिंक आ जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो जब भी लिस्ट अनाउंस होती है तो। ओके, आप इसे डिटेल में पढ़ लेना, ये सब मैंने बता दिए हैं ऑलरेडी। और एक है आपका कि कितनी एक टाइम पे कितनी फेलोशिप एक कैंडिडेट अवेल कर सकता है। तो अगर आप पीएचडी और एमफिल ऑलरेडी कर रहे हो और आप ऑलरेडी एक फेलोशिप रिसीव कर रहे हो तो आप एक टाइम पे एक ही फेलोशिप ले सकते हो, दूसरी वाली अपने आप ही कैंसिल हो जाती है, ठीक है। तो एक टाइम पे ओनली वन स्कॉलरशिप। सिलेक्शन का मेथड बता दिया इन्होंने, नेशनल लेवल का एग्ज़ाम है तो उसी के बेस पे होता है। सारे क्वालिफाइड कैंडिडेट्स की लिस्ट बनाई जाती है जो माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, उसके बेस पे वहाँ पे उनको अलॉट की जाती हैं। कितने नंबर आप, कितने अवार्ड आपको मिलते हैं, यानी कि कितनी सीट्स आपकी इसके लिए फ़िक्स हैं, तो थाउजेंड पर ईयर है, थाउजेंड पर ईयर है, जिसमें से कि सेवन फिफ्टी जो हैं वो यूजीसी नेट वालों की हैं और remaining two fifty C S I R U G C NET वालों के लिए है। और आपको पता है यूजीसी नेट आपका वन ईयर में टू टाइम्स कंडक्ट होता है, जून में, तो जून में फाइव हंड्रेड होंगी और इसी तरीके से दिसंबर में आपकी फाइव हंड्रेड होंगी, तो टोटल एक साल में आपकी हज़ार जो हैं ये अवार्ड लेटर इशू किए जाते हैं, ठीक है। इम्प्लीमेंटेशन बॉडी लिखा हुआ है, यूजीसी है आपकी। तो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि आपको एग्जाम फॉर्म फिल करते time both JRF and eligibility for assistant professor and lecturership के लिए अप्लाई करना है और साथ ही साथ आपको नेट क्वालिफाई करना होगा ही होगा अगर आपको ये फेलोशिप चाहिए तो। और साथ में यहाँ पे ये भी दिया हुआ है कि the candidates who have already taken admission in MPhil और PhD will receive precedence over other candidate. तो उनको प्रेफरेंस मिलेगी जो ऑलरेडी एमफिल पीएचडी कर रहे हैं और उन्होंने नेट क्वालिफाई कर लिया है, तो उनको पहले यहाँ पे प्रेफरेंस दी जाएगी, उनको पहले अवार्ड लेटर दिए जाएंगे, उसके बाद नॉन पीएचडी और एमफिल वालों को। बाकी आपका ड्यूरेशन, आपका कितना रेट है फेलोशिप का, ये सब आपका जेआरएफ जैसा है। जैसे जेआरएफ में मिलता है आपको इनिशियल आपके पीएचडी के शुरू के दो सालों में आपको जेआरएफ का अमाउंट मिलता है जो कि है आपका थर्टी वन थाउजेंड, और बाद के ओवरऑल आपको पाँच साल तक मिलता है, मैक्सिमम पाँच साल तक मिलेगा। अब पाँच साल तक अगर आपकी पीएचडी है तो पाँच साल तक मिलेगा, और अगर इससे कम ईयर में ही हो जाती है, थ्री या फोर ईयर में, तो केवल उतने साल तक ही मिलेगा। थ्री ईयर में हो जाती है तो थ्री ईयर तक, फोर ईयर में हो जाती है तो फोर ईयर्स तक। क्योंकि इससे रिलेटेड भी क्वेरी आती हैं कि मैम अगर मेरा अब बाद में मेरा दो साल में हो गया, मेरे को बाद के तीन सालों में भी क्या मिलता रहेगा? नहीं, जित जितने टाइम पीरियड में पाँच साल के अंदर अंदर अगर आपकी हो जाती है तो केवल उतनी उतने टाइम पीरियड के लिए आपको मिलता है। ओके, जैसे आपकी कंप्लीट हो गई पाँच साल के अंदर अंदर, अगर मान लो आपको सिक्स ईयर लग जाते हैं तो केवल आपको फाइव ईयर्स तक मिलेगी, वो जो एक्स्ट्रा वन ईयर है उसको आपको अपनी जेब से करना होगा। तो मैक्सिमम जो है केवल पाँच साल तक मिलती है, और अगर उससे पहले आपकी हो जाती है कंप्लीट तो उतने तक ही मिलेगी, ना कि पाँच साल तक फिर। ओके, तो होप ये डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे, और इस पीडीएफ का लिंक भी जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो वहाँ से आप जाके एक बार ठीक से डिटेल में इसको रीड कर लेना, ठीक है। तो और कोई आपको अगर प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हो। बाकी thank you for watching the video, और ऐसी वीडियोस अगर आपको और चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो को शेयर भी कर देना। Thank you.